Hello everyone, welcome to our online classes, myself Prachmari Sarma, Hindi teacher of class 1 तो बच्चों, आज हम जो है, lesson 4, यानि पत्ते ही पत्ते का जो है, revision करेंगे तो चलिए करते हैं देखिए, एक शब्द में उत्तर लिखना है, कव नमबर, दीदी ने कहां तक गिंती बोली हम इसका उत्तर लिखेंगे, पाँच तक गव नमबर, बच्चे क्या बना कर बैठ गए, हम यहां लिखेंगे, गोला बना कर गव नमबर, दीदी क्या लेकर आई थी, यहां हम लिखेंगे, पत्ते गव नमबर, छूकर देखने से एक पत्ता एक तरप से कैसा था, हम यहां लिखेंगे, मुलायम अब देखिए नमबर टू का एक से पांस तक हिंदी में गिंती लिखेंगे तो देखिए एक लिखने के बाद एक यहां फिर दो लिखने के बाद दो यहां तीन लिखने के बाद तीन यहां चार लिखने के बाद चार पांच लिखने के बाद यहां फिर हम 5 अक्षर में लिखेंगे है ना आप देखिए नमबर 3 का नीचे दी गई गिंती के सामने उतनी ही बिंदियां हमको चिपकाना है साथ है तो यहां पर साथ बिंदी चिपकाएंगे जैसे देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ इसी तरह से दस है तो दस बिंदी यहां चिपकाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस आठ है तो यहां पर आट बिंदी हम चिपकाएंगे एक दो तीन चार प फिर 6 है तो 6 बिंदी यहां चिपकाएंगे 1,2,3,4,5,6,9 है तो यहां पर 9 बिंदी चिपकाएंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब चलिए दूसरे पेज में चलते हैं कि आप हरी सब्जियां खाते हैं किनी 3 पतेदार सब्जियों का नाम लिखेंगे जैसे दिखे बंधा गोभी, भाजी, पालक यह जो है पतेदार सब्जी होते हैं है ना उसकी बाद दिखे चित्र देखकर 5 जानबरों के नाम लिखेंगे जो पते खाते हैं तो क्या-क्या लिखेंगे यह किसका चित्र है गाय का तो यहां गाय लिखेंगे यह भैस का चित्र ह भैस लिखेंगे यह जिराप का चित्र है यहां जिराप लिखेंगे यह बकरी का चित्र है तो बकरी लिखेंगे यह हीरन का चित्र है हीरन लिखेंगे तो यह जो है सभी क्या खाते हैं पत्ते खाते हैं है अब चलिए दूसरे पेज में चलते हैं पाट के आधार पर जो सब्द पत्तों के लिए आए हैं उन्हें चुन कर लिखेंगे यहां दिखेंगे सफेद, लंबे, कथई, काला, गोल, मुलायम, छोटे, बड़े, लंबा, लाल, पीला, पतला, गिला दिया हुआ है तो इसी तरह से यह पत्ते के अंदर जो हमें उसको लिखना है जैसे दिखेंगे लंबे, गोल, छोटे, लाल, कथई, मुलायम, बड़े, पीला है ना बचों तो आज के लिए इतना ही और बचों इसको जो है अपने कपी में पांच-पांच बार लिखेंगे और उसको प्रैक्टिस करेंगे खर में बैठकर है ना धन्यवाद